नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 27 जून की Shift-3 का पेपर, ठीक है। चलो फिर स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट तो करना नहीं है, बस वीडियो आपको कंप्लीट करके कमेंट में लिखना होता है डन, तो वो तो जरूर से ही लिखना है। बाकी कोई सजेशन हो कमेंट बॉक्स में लिख दिया करो, और किसी भी सवाल में किसी प्रकार की समस्या हो तो nine nine one nine two nine three nine seven seven पर आप भेज सकते हैं। कोशिश किया करो टेलीग्राम पे भेज दिया करो तो ज़्यादा बेटर होगा। चलो फिर स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल है, एक ट्रेन 35 मिनट में 56 किलोमीटर की दूरी तय करती है, उसी गति से यात्रा करते हुए ट्रेन कितने सेकंड में 720 मीटर की दूरी तय करेगी। अब यहाँ पर देखो, पहले 56 किलोमीटर जा रहा था, यानी कि इसको अगर मीटर में बना लें तो इतना हो जाएगा, और बाद में उसको इतना जाना 720। तो इसमें अगर हम 35 मिनट का भाग कर दें, यानी कि इसको सेकंड में बना लें, तो ये क्या हो जाएगी, ये स्पीड हो जाएगी। इसी से हमें उसमें भाग करना है, तो पहले तो इसको काट लो, सात अट्ठे छप्पन हो गया, सात पंजे पैंतीस हो गया, इधर करेंगे सात सौ बीस बटे में आठ सौ हो गया, और छः पंजे तीस जो नीचे का था ना ये ये ऊपर पहुंच जाएगा। तो जीरो से जीरो, आठ ने बहत्तर, नौ तीन सत्ताईस सेकंड उसको लगेंगे। ये तो आसान था। अगला सवाल, अब इस सवाल में देखो थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पर इंग्लिश वाला देख लो। A product was offered at a ten percent trade discount on the mark price, after a cash discount of ten percent the product was sold this the mark price. Simple है, देखो सेवन टू नाइन जीरो हो गया, बटे में दस परसेंट डिस्काउंट तो नौ बचा, फिर दस परसेंट का और हो गया नौ बच गया, तो इक्यासी यानी कि नौ बार भाग जाएगा, आंसर लगा दो। अब आपको इस तरीके से नहीं लिखना कि ये मार्क प्राइस रहा, फिर छूट दे दी तो नौ बटे में दस, नौ बटे में दस, फिर बराबर में आप लिख रहे हैं सेवन टू नाइन। भाई ऑप्शन जब तक ना चाहे तब तक आपको नहीं करना है, हिंदी वाला काट देना, ठीक है। अगला सवाल, 28 सेंटीमीटर व्यास वाले गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखो गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर पाई आर स्क्वायर होता है। जब रेडियस सात होती है तो पाई आर स्क्वायर का मान एक सौ चौवन होता है। जब रेडियस हमारी चौदह हो जाएगी तो ये क्या गुना हो जाएगा, चार गुना। वैसे आपको याद होना चाहिए कैसे, जब रेडियस सात है तो टू पाई आर का मान होना चाहिए चवालीस और पाई आर स्क्वायर का मान एक सौ चौवन। जब रेडियस हमारी चौदह हो जाती तो ये दो गुना हो जाता है, ये चार गुना हो जाएगा। रेडियस दो गुना हुई तो ये देखो रेडियस स्क्वायर हो रहा है तो ये 616 आ जाता है। तो यहाँ पर अगर हम लिखते तो डायरेक्ट में क्या लिखते, 616 लिखते, तो चार छंग चौबीस हो जाता, चार एकम चार और दो छः हो जाता, चार छंग चौबीस हो जाता। आंसर हमको डायरेक्ट लिखना था। इससे पहले हम ग्यारह की डिविजिबिलिटी भी चेक करते हैं, ये आपको करते चलना है, यहाँ नहीं करोगे तो कॉन्फिडेंस नहीं आएगा। यहाँ पर हमें व्यास दिया गया था, यानी कि इसका मतलब रेडियस हमारी चौदह हो गई थी, इसलिए हमने डायरेक्ट कैलकुलेशन कर ली। अगला सवाल, अब इसमें देखो कह रहा था अधिकतम मान हमको बताना है, तो सबसे पहले देखो इस कॉट थीटा को लिखेंगे तो क्या लिख सकते हैं, कॉस अपॉन में साइन, ये इससे कैंसिल आउट हो गया। यहाँ पर लिखा उन्नीस साइन थीटा, प्लस में हो गया सिक्स कॉट थीटा। अब इसका डायरेक्ट रिजल्ट होता है, अगर मैक्सिमम बोलते तो प्लस लगा दो, मिनिमम बोलते तो माइनस लगा दो। क्या करना है, उन्नीस का स्क्वायर प्लस में छः का स्क्वायर, उन्नीस उन्नीस हम तीन सौ इकसठ प्लस में छत्तीस हो गया, यानी कि छः एक सात हो गया, छः तीन नौ हो गया, यानी कि तीन सौ सत्तानवे रूट में कहीं लिखा है आंसर। अगला सवाल, अब इस सवाल को देखो भाई, सिंपल है, कैलकुलेशन करना है, बाकी तो जोड़ लेते हैं। पहले तो चार हो गया, सात तीन दस की जीरो हो गया, आठ तीन ग्यारह हो गया, चार से काटेंगे इसको तो चार दूनी आठ हो गया, चार सत्ते अट्ठाईस, चार छंग चौबीस गुणे में सात हो गया, तो ये सात है ना, इस सात से पहले इसको काट लो, सात एकम सात हो गया, इधर लिख लेते हैं, बचा दो हो गया, सात तीन इक्कीस, एक बच गया, सात दूनी चौदह हो गया, तीन बच गया, सात चौक अट्ठाईस, सात अट्ठे छप्पन हो गया, बटे में बचा टू सेवन सिक्स में, तो इधर कर लेंगे छः चौक चौबीस हो गया और छः बार चला जाएगा, यानी कि ये तो ज़्यादा भी बार जा रहा है, चलो कोई नहीं, छः दूनी बारह, छः दूनी बारह, छः अट्ठे अड़तालीस हो गया, इधर करेंगे तो तेईस दूनी छियालीस भी हो रहा, पहले दो से काट लेते हैं क्योंकि बाद में आसान रहेगा, दो एकम दो, दो एकम दो, जीरो, दो चौकू आठ हो गया, तेईस से करेंगे तेईस चौकू बानवे हो गया, बचा कितना अठारह, और तेईस सत्ते एक सौ चौरा, तेईस अट्ठे एक सौ चौरासी होगा, प्लस में हमें करना है पाँच सौ तेरह, यानी कि आठ तीन ग्यारह हो गया, यूनिट डिजिट से आंसर आ गया। अब यूनिट डिजिट क्या, आंसर तो ऐसे ही कर लिया था। अगला सवाल, यदि 24 व्यक्ति 25 दिनों में 90 समान दीवारें बना सकते हैं तो ऐसी एक सौ बासठ दीवारों को बनाने में 27 व्यक्तियों को कितने दिन लगेंगे? भाई M one, T one, H one, जो कुछ भी पता हो सब ऐसे ही लिख दो। एम डी एच वाला फार्मूला होता है भाई, M two D two S two upon में डब्ल्यू टू। यहाँ पर जो भी पता होता है उसकी मान रखते हैं, जो नहीं पता होता उसको हटा देते हैं। काम हमें नब्बे दीवारें बनाना, तो एक्स दिन में ये एक सौ बासठ दीवारें बना देंगे। तो सबसे पहले करेंगे अठारह ने में एक सौ बासठ होता है, तो अठारह पंजे नब्बे हो गया, अठारह ने में एक सौ बासठ, नौ तीन सत्ताईस हो गया, तीन अट्ठे चौबीस हो गया, पचम पच्चीस, आठ पन्ना चालीस हो गया। एक्स कितने दिन और चाहिए भाई, पच्चीस घटा दो, पंद्रह दिन और चाहिए थे, पच्चीस दिन पहले थे ना। अगला सवाल करते हैं, त्रिभुज एबीसी में बी ए सी तीस है, बी सी ए साठ है, ए सी तेरह दे दिया, ए बी बारह और ए बी बी सी पूछा है। अब देखो साठ तीस नब्बे यानी कि समकोण त्रिभुज हो गया, पाँच बारह तेरह, आंसर लगा दो, कुछ करना ही नहीं था भाई, मुझे लगा थोड़ा टफ होगा, अच्छा होगा। ये ए हो गया, ये हमको बोल दिया था क्या बी सी, यानी कि सी यहाँ पर आ जाएगा, बी यहाँ पर आ जाएगा, ये हमको तेरह दे दिया था, ए बी बारह दे दिया था, ये पाँच हो जाता। अगला सवाल, आर घर से तीस मिनट में कार्यालय पहुंचता है और बीस मिनट में वापस आता है, घर से उसके कार्यालय की दूरी इतने सेंटीमीटर है, बताइए कि घर से कार्यालय तक जाने और फिर घर पर वापस आने में उसकी औसत चाल क्या होगी। क्या मतलब हुआ, सेंटीमीटर में दे रखा, किलोमीटर कर लेना, ठीक है भाई। मैं कहूँ ऐसा लेंदी कैसे बन रहा है।
Average speed total distance upon में टोटल टाइम होता है। टोटल डिस्टेंस होगी बारह दशमलव पाँच गुणे में दो, क्योंकि जितना गया उतना वापस आया। टोटल का टाइम कितना लगा, तीस प्लस का बीस, ये किस में हो गया, मिनट में हो गया। घंटे में बनाने के लिए साठ का भाग करेंगे तो साठ का गुणा कर देते हैं ऊपर, क्योंकि भाग करेंगे वो ऊपर पहुंच जाएगा, हमें किलोमीटर प्रति घंटा में निकालना था। तो ये पचास हो गया, ये पॉइंट इससे हटा दो, यानी कि यहाँ पर लिखेंगे एक सौ पच्चीस गुणे में दो गुणे में छः बटे में पचास, तो पच्चीस दूनी पचास हो गया, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, तीस आंसर। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन है, तो पाँच तीन आठ हो गया, तो दो चौकू आठ हो जाएगा, छः चार दस हो गया, तो ये पूरा कट के पाँच आ जाएगा, पाँच पाँच दस कहीं लिखा है। अगला सवाल, इस सवाल को देखो, ये तो डायरेक्ट फार्मूला लिखा है कॉस टू थीटा का। कॉस टू थीटा के देखो और फार्मूले होते हैं, एक फार्मूला आपको मिलेगा वन माइनस का टू साइन स्क्वायर थीटा, एक इसका फार्मूला मिलेगा two cos square theta minus का वन, एक फार्मूला मिलेगा वन माइनस का tan square theta, one plus का टेन स्क्वायर थीटा। ठीक है, तो इसी फार्मूले का यूज़ कर लेते हैं। तो वन माइनस का उनचास बटे में पाँच सौ छिहत्तर, ये हो गया वन प्लस का उनचास बटे में पाँच सौ छिहत्तर। पाँच सौ छिहत्तर तो एलसीएम लेने के बाद कट ही जाना है, तो डायरेक्ट कैलकुलेशन करते हैं, इन दोनों का डिफरेंस करते हैं। सोलह से नौ गया तो सात हो गया, आंसर आ चुका है। ठीक है, और छः से चार गया तो दो हो गया, इधर बच गया पाँच, और बटे में हो गया हमारे पास, इन दोनों को जोड़ देंगे, नौ छः पंद्रह, हासिल लगा एक हो गया, आठ चार बारह, यानी कि छः सौ पच्चीस। अगला सवाल, अब ये आसान है, देखो आपको ये पता होना चाहिए, ए प्लस बी का होल स्क्वायर एक बार प्लस होगा और एक बार माइनस होगा। जब प्लस होगा तो डायरेक्ट आ जाएगा टू ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, जब इसमें साइन माइनस का होगा तो ये आ जाएगा फोर ए बी आ जाएगा, ये ध्यान रखना। तो ऊपर अगर लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस का साइन है तो फोर इंटू में ए बी आ जाएगा, नीचे क्या लिखा, ए बी लिखा हुआ, तो ये कैंसिल आउट, आंसर आ गया चार। अगला सवाल, अठारह कर्मचारियों का कार्य को छियानवे दिनों में पूरा कर सकते हैं। वे एक साथ काम करना शुरू करते हैं और छब्बीस दिनों के बाद दस और कर्मचारी उनके साथ जुड़ जाते हैं। कार्य को कुल मिलाकर कितने दिनों में पूरा किया गया? अब देखो एक आदमी की इफिशियंसी एक मान लेते हैं, तो अठारह कर्मचारी थे ना, कर्मचारी की इफिशियंसी एक मान लो, तो ये तो हमारे पास क्या हो गया, टोटल वर्क हो गया। छब्बीस दिनों के बाद दस कर्मचारी और आ गए, तो सबसे पहले देखो छब्बीस दिन में कितने आदमी काम कर रहे थे, अठारह गुणे में एक इतना काम किया, फिर दस दस कर्मचारी और आए हैं, यानी कि अगर देखेंगे तो काम इतना हो चुका है। तो अगर हम इसको माइनस करेंगे, अठारह कॉमन ले लिया हमने, इधर बचा क्या, छियानवे माइनस का छब्बीस, ये क्या आ जाएगा, ये रिमेनिंग वर्क आ जाएगा हमारे पास। तो ये जीरो हो गया, नौ से दो गया तो सात हो गया, गुणे में अठारह। अब दस आदमी और आ गए, यानी कि अठारह पहले थे, दस और आगे कितने हो गए, अट्ठाईस आदमी हो गए। अब अट्ठाईस आदमी ये कितने दिनों में कर रहे हैं, सात एकम सात, सात चौक अट्ठाईस हो गया, चार चौकू सोलह, चार पंजे बीस, यानी कि पैंतालीस दिन ये लगे, और पहले भी ये छब्बीस दिन काम कर चुके थे, तो पैंतालीस प्लस का छब्बीस यानी कि टोटल लगेंगे इकहत्तर दिन। अगला सवाल, एक कस्बे की जनसंख्या प्रतिवर्ष इतने की वृद्धि होती है, वर्तमान जनसंख्या इतनी है, तो एक वर्ष पूर्व क्या होगी, एक वर्ष पूर्व जनसंख्या क्या थी? देखो आसान है, 108 का मान दिया गया था 142560। अब एक चीज बताओ, 8 में किसका गुणा करें हमें 6 मिल जाए? आठ तीन चौबीस हटा दो, आठ एकम आठ हटा दो, आठ चौक बत्तीस हटा दो, आठ दूनी सोलह, आंसर। कुछ भी करना पड़ा नहीं, बस आपको अगर कैलकुलेशन करनी है 100 का गुणा करके आराम से कर लेना। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन भाई, अगर इधर देखो इसको हम क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते थे दो प्लस का एक बटे में पाँच माइनस का दो लिख सकते हैं। देखते ही समझ में आना चाहिए ये कट रहा है, और ये पाँच इससे पाँच से कट जाएगा, यानी कि ये पूरा ब्रैकेट हमारे पास क्या निकल कर आया, वन निकल कर आया। तो एक बटे में चार प्लस का हो गया दो बटे में पाँच और गुणे में हो गया हमारे पास वन माइनस का, ये ऑफ था, सॉल्व करेंगे तो ये हो गया दो बटे में पाँच, यानी कि ये इससे कैंसिल आउट हो गया, आंसर क्या आ गया एक बटे में चार। अगला सवाल, दो गोलों के पृष्ठीय क्षेत्रफल का अनुपात इतना है, उनके आयतनों का अनुपात ज्ञात करें। भाई कुछ नहीं, अगर जब पृष्ठीय क्षेत्रफल लिखोगे तो उसमें जो भी एक्स्ट्रा होता है वो सब कट जाएगा, इसका ही तो मान बचेगा नौ बटे में उनचास, यानी कि आर वन अपॉन में are to root लेंगे तो क्या हो गया तीन बटे में सात। अब इनका अगर क्यूब कर देते हैं तो ये क्या बन जाएगा, वॉल्यूम बन जाएगा, क्योंकि जो भी आगे लगा होता है आयतन में गोले का वो तो कट ही जाना है। तो तीन त्रिका नौ तीन सत्ताईस, यानी कि ये हो जाएगा तीन सौ तैंतालीस। और ये डायरेक्ट आपको लिखना था, अगर इतना लिख रहे हो तो टाइम वेस्ट कर रहे हो। अगला सवाल, एक गोले की त्रिज्या में 40% की वृद्धि की जाती है तो पृष्ठीय क्षेत्रफल में परसेंटेज की वृद्धि। देखो गोले का एरिया होता है फोर पाई आर स्क्वायर, तो आर कै बार आया, दो बार, तो दो बार वृद्धि होगी। तो भैया आपको फार्मूला तो पता है ना, plus minus plus minus B plus minus का ए बी अपॉन में हंड्रेड, तो ए और बी दोनों बार चालीस परसेंट है, तो चालीस चालीस अस्सी हो गया, प्लस में हो गया चार चौकू सोलह, यानी कि अस्सी दस नब्बे, यानी कि छियानवे परसेंट की वृद्धि। अब फार्मूले में हर एक चीज लिख के रखवाओगे फिर तो हो गया, टाइम भी वेस्ट जाएगा और सीखोगे भी कुछ नहीं कि कैसे अप्रोच करना है। अगला सवाल, इसको देखो भाई, दो उम्मीदवार के बीच एक चुनाव में 10% मतदाताओं ने वोट नहीं डाले और 75 वोट अमान्य गए। विजेता को अपेक्षित कुल वोटों के 50% वोट मिले, वह 170 वोटों से जीत गया। मतदाता सूची में कितने मतदाताओं ने नाम दर्ज है? इस टाइप के सवाल हम लोग कर चुके हैं। 10% ने वोट नहीं डाला, डाला कितना, 90 लोगों ने, तो इसमें से 50% मिले टोटल के, यानी कि 50 एक आदमी ले गया, दूसरा कितना ले गया 40। हमारे हिसाब से कितने से हारा जीती हुई, 10% से हुई। क्वेश्चन में देख लेते हैं, 170 वोटों से वो जीत रहा था। अगर हारने वाले को ये जो अमान्य वोट हुए हैं ये मिल जाते तो वो इतने वोट कम से हारता, यानी कि जो डिफरेंस 170 था वो उतना ही कम हो जाता। 170 से 70 घटाया तो कितना बचा, 100, यानी कि ये 95 आ गया। समझ गए ना भाई, हारने वाला 170 से हार रहा, उसकी किस्मत अच्छी निकली कि 75 उसको और मिल गए, तो वो भैया इतना ही डिफरेंस और कम कर देगा, तो 170 से 75 कम कर लिए, ये 95 आ गया। और कह रहा था कितने दर्ज थे, 100 का मान, यानी कि 10 गुना करना था, 950 आंसर। अगला सवाल, धातु की एक आयताकार सीट इतनी सेंटीमीटर दिया गया, पाँच सेंटीमीटर भुजा वाले समान वर्गों को कोने से काट दिया जाता है और शेष को मोड़कर एक खुला आयताकार बक्सा बनाया जाता है। बक्से का आयतन ज्ञात कीजिए। देखो अगर खुला हो बंद हो उससे ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है। रीजन उसके पीछे ये है कि आयतन तो सेम ही घेरेगा, छत ना होने से और होने से केवल एरिया में फ़र्क पड़ता है। ठीक है, ये रहा। अब ये वाला जो पार्ट है ना, यहाँ से काट लिया गया, यानी कि ये वाले पार्ट क्या हो गए, ये हट गए यहाँ से, यानी कि ये जो आप घर पे प्रैक्टिकल करके देखना ऐसे कोने काट के आपको समझ में आ जाएगा कैसे बन रहा है। यानी कि इनकी सब में फर्क पड़ गया, कितना कितना फर्क पड़ गया, पाँच पाँच का, यानी कि अगर पाँच इधर से गया तो पाँच इधर से भी गया, यानी कि ये भी पाँच चला गया तो ये भी पाँच गया, और ये वाला हिस्सा ना, ये वाला हिस्सा ये उठ के आ जाएगा ऊपर, क्योंकि उसे बंद बनाना है। तो भैया एक चीज़ बताओ, ये वाली जो डिस्टेंस है यहाँ से लेके यहाँ तक ये साठ माइनस का दस यानी कि पचास हो गई, और ये वाली भी डिस्टेंस अगर देखेंगे तो ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, पच्चीस माइनस का दस कर देंगे तो ये हो जाएगी हमारे पास पंद्रह। अब हाइट कितनी हो गई, क्योंकि पाँच काटा गया यही हिस्सा उठकर ऊपर पहुंच जाएगा, तो हाइट हमारे पास हो गई पाँच, तो पचास गुणे में पंद्रह गुणे में हो गया पाँच, तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस से कम पच्चीस, बारह सैंतीस, आंसर। अगला सवाल सिंप्लीफिकेशन है भाई। देखो यहाँ पर माइनस था, छः से चार जाएगा तो दो हो गया, चार दूनी आठ हो गया, यहाँ पर साइन डिवाइड का है तो इसको अभी छोड़ देते हैं। यहाँ पर सबसे पहले ब्रैकेट आठ से एक गया तो सात बचेगा, सात नौ से सात गया तो दो हो गया, इधर ये प्लस हो जाएगा यानी कि आठ से चौदह चवालीस हो गया, चवालीस गुणे में दो अट्ठासी हो गया, और बचा क्या था हमारे पास भाग में, भाग में आठ था, आंसर आ गया ग्यारह। अगला सवाल कह रहा था किस वर्ष में P और Q प्रकार की कारों का कुल उत्पादन R और S प्रकार की कारों के कुल उत्पादन के बराबर था। सबसे पहले ऑप्शन देखेंगे, नब्बे तो चेक करना नहीं है, इक्यानवे बानवे तिरानवे और ये भी हटा दो चौरानवे, और बस इतने ही बचे चार। तो देख लो भाई पी क्यू और ये आर एस, यानी कि यहाँ पर चौबीस हो गया, यहाँ पर करेंगे तो कितना हो गया पच्चीस, ये तो हटा दो। इधर देखेंगे ये तीस हो गया, ये छब्बीस हो गया, हटा दो। फिर इसमें देखेंगे उनतीस हो गया, ये इकतीस हो जाएगा, हटा दो। इधर देखेंगे ये आंसर तो आ ही गया है बाकी, ठीक है। इधर करेंगे तो ये तैंतीस हो गया, इधर करेंगे तो ये भी तैंतीस हो गया, बस आंसर लगा दो कितना नाइन्टी थ्री। अगला सवाल चलो भाई करते हैं अगला। अब इसमें देखो टेन थीटा ये दिया गया था, तो अगर सिंपल से पहले देखो ये लिखा है वन माइनस का साइन स्क्वायर थीटा और नीचे लिखा है वन माइनस का कॉस स्क्वायर थीटा, यानी कि one minus sine square theta होता क्या है, कॉस स्क्वायर थीटा होता है। और अगर इसको देखें तो ये क्या होता है, साइन स्क्वायर थीटा होता है, यानी कि ये तो बन गया हमारे पास क्या, कॉट स्क्वायर में थीटा, यानी कि कॉट में ये तो टेन का अपोजिट होता है, तो दस बटे में तीन का होल स्क्वायर हो गया, यानी कि सौ बटे में नौ आंसर।
अगला सवाल, यदि 35 सेंटीमीटर और 25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले दो वृत्त एक दूसरे को बाह्य रूप से स्पर्श करते हैं, उभयनिष्ठ स्पर्श की रेखा, कभी भी आपको स्पर्श वाला बोल दे, डायरेक्ट लिखना है two R one R two, कुछ भी नहीं सोचना है। तो 25 गुणे में 35 हो गया, तो इसका 5 बार आ जाएगा और ये हो जाएगा रूट पैंतीस में। तो देखो इसको हम 6 के करीब लिख सकते हैं, तो छः पंजे तीस दूनी साठ बन गया जाकर हमारे पास। तो ये तो हो ही नहीं सकता क्योंकि अप्रोक्सीमेट आंसर आएगा। अगला सवाल, अब इस सवाल में देखो वैल्यू पुटिंग अगर करनी है ना तो एक चीज़ ध्यान रखना, नब्बे और जीरो नहीं रख सकते, क्योंकि यहाँ पर भी बात आप समझ सकते हो, इनफाइनाइट बना देगा, क्योंकि कॉस सौ एक का अपोजिट होता है, वहाँ से बात बनेगी नहीं। फिर इसके अलावा आप कुछ भी वैल्यू पुटिंग करके आप कर सकते हैं, ठीक है। अब हमारा काम है सिंपल सा सॉल्व करवाना। तो सबसे पहले देखो इसमें एक्स स्क्वायर हो रहा केवल, इसके अलावा कुछ भी स्क्वायर नहीं हुआ, तो हम इसका स्क्वायर कर लें। एक्स स्क्वायर बराबर में साइन स्क्वायर थीटा, एक ही जगह हम थीटा बोल रहे हैं, ठीक है, कॉस स्क्वायर थीटा प्लस का two sine theta cos theta हो गया, यानी कि यहाँ पर तो ये वन बन गया, तो एक्स स्क्वायर वन प्लस का two sine theta cos theta हो गया। अगर हम इसको भी अगर कन्वर्ट करके लिख लें तो वाई बराबर में वन अपॉन में कॉस प्लस का वन अपॉन में साइन हो गया, यानी कि साइन प्लस का कॉस अपॉन में साइन इंटू में कॉस हो गया। इसका मान हमें एक्स दिया गया था, यानी कि अगर हम देखें तो ये हो गया हमारे पास सेक और सॉरी साइन और कॉस, यहाँ पर ऐसे लिख दें साइन और ये हो गया कॉस, ये बन गया। ऊपर तो हमारे पास x था, x upon में y बन गया, यहाँ पर हम पुट कर सकते हैं, तो इसकी जगह हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर बराबर में वन प्लस का टू इंटू में x upon में y हो गया। अब इसमें y लेंगे एलसीएम, तो y यहाँ पर एक गुणा हो जाएगा, तो ये बन गया y एक्स स्क्वायर और बराबर में y plus का टू एक्स, कहीं दिख रहा है, आंसर आ गया, ठीक है। अब वैल्यू पुटिंग करने जाओगे, ये इतना आसान था, स्टेप्स कटिंग करके आप ऐसे ही कर लेते जल्दी से। कह रहा था एक व्यक्ति इतने की चाल से कुछ दूरी तय करता है और 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वापस आता है, यदि उसके द्वारा लिया गया कुल समय इतना है तो तय की गई कुल दूरी हमको बतानी है। तो भाई देखो अगर हम देखें जितनी दूरी वो जा रहा है उतनी ही वापस आ रहा है, तो हमें डायरेक्ट एवरेज स्पीड का फार्मूला पता है two x y two x y upon में एक्स प्लस वाई। जब डिस्टेंस हमारी कांस्टेंट हो, जितना गया उतना ही वापस आ गया, तो दो गुणे में बारह गुणे में आठ और बारह आठ हो गया बीस, यानी कि दो से काटेंगे ये दस हो गया, नाइन पॉइंट सिक्स एवरेज स्पीड आ गई किलोमीटर प्रति घंटे में। यानी कि इसको भी हम चेंज कर लें तो ये तीन प्लस का पंद्रह, तीन पैंतालीस, पंद्रह चौकू साठ, हमने क्या किया साठ से भाग कर दिया घंटे में बनाने के लिए, चार तीन बारह और तीन पंद्रह बटे में चार हो गया। अब भाई देखो यहाँ पर ये तो एवरेज स्पीड आ गई और ये एवरेज को टोटल टाइम दिया गया था, आपको ये पता है ना एवरेज स्पीड बराबर क्या होता है, टोटल डिस्टेंस अपॉन में टोटल टाइम। तो भाई यहाँ पर एवरेज स्पीड 9.6 हो गई और ये टोटल डिस्टेंस हो गई अपॉन में टोटल टाइम कितना हो गया पंद्रह बटे में चार, गुणा करेंगे पंद्रह छक्का नब्बे हो गया, पंद्रह ने में एक सौ पैंतीस और नौ एक सौ चवालीस बटे में चार हो गया, चार तीन बारह, चार छंग चौबीस, आंसर आ गया टोटल डिस्टेंस। ठीक है, अगला सवाल करें, चलो फिर। कॉलेज ए में गैर प्रशिक्षित यानी कि non trained male teacher in college A, and non trained female teacher in college B. देखो आसान है, अगर एक ही हम बात करें तो दो दो पाँच हो गया। अब यहाँ पर देखो जो पढ़े लिखे लोग हैं वो चवालीस परसेंट हैं, यानी कि जो नहीं पढ़े लिखे होंगे नॉन ट्रेंड होंगे वो कितने होंगे, छप्पन परसेंट होंगे। टोटल तो हंड्रेड परसेंट होता है, तो ये छप्पन परसेंट हो गए। दूसरी कंडीशन में देखेंगे तो भाई कितने थे यहाँ पर महिलाओं में एक सौ अट्ठाईस और पच्चीस परसेंट अगर पढ़ी लिखी हैं तो कितनी हो गई, पचहत्तर परसेंट जो पढ़े लिखे नहीं होंगे, यानी कि नॉन ट्रेंड होंगे। तो पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौकू सौ हो गया, चार तिया बारह, चार दूनी आठ, बत्तीस तिया छियानवे, पच्चीस ने में दो सौ पच्चीस, पच्चीस चौकू सौ हो गया, इधर चौदह चौकू छप्पन, चौदह ने एक सौ छब्बीस, छः छः बारह हो गया, नौ तीन बारह हो गया, हासिल लगा एक दो सौ बाईस आंसर। अगला सवाल, शांत जल में एक व्यक्ति की चाल धारा की चाल से इतने किलोमीटर प्रति घंटा अधिक है। यदि वह व्यक्ति धारा के अनुकूल दिशा में 45 किलोमीटर और धारा के प्रतिकूल दिशा में 35 किलोमीटर की दूरी तय करने में कुल 10 घंटे लेता है तो शांत जल में व्यक्ति की चाल क्या है। अब ये देखो भाई, धारा की अपोजिट डायरेक्शन यानी कि डाउन वाली तो आपको स्पीड दे दी थी, यानी कि अगर हम देखें नाव ए हो गई तो ए माइनस बी का मान चार दे दिया था। अब भाई धारा की दिशा में, धारा की विपरीत दिशा में उसे टोटल दस घंटे लग रहे थे, यानी कि एक तरफ वो पैंतालीस जा रहा था, एक तरफ पैंतीस जा रहा था। इसमें तो हमें पता है विपरीत जा रहा था, उसकी तो स्पीड हमें चार दे दी थी, यानी कि अगर हम देखें तो ये टाइम आ गया निकल कर, भाई जो विपरीत वाला था वो टाइम आ गया, इन दोनों का डिफरेंस कर देते हैं तो दस चौक चालीस यानी कि पाँच बटे में चार घंटे ये टाइम निकल कर आ गया। ये किसका टाइम आया, ये यहाँ पर लग रहा है, यानी कि पैंतालीस बटे में ए प्लस का बी बराबर में ये हो गया पाँच बटे में चार। ठीक है, अब यहाँ पर पाँच में पैंतालीस यानी कि ए प्लस बी बराबर क्या आ गया, छत्तीस आ गया, और ए माइनस बी आपको पता था चार था। तो भैया हमें किसका निकालना है, व्यक्ति की चाल, तो दोनों को जोड़ देंगे और दो का भाग कर देंगे, यानी कि आंसर क्या आ गया, बीस आ गया। ठीक है, यहाँ पर तो समझ गए ना, ये हमने यहाँ पर क्या किया, टाइम बराबर लिखा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड। ठीक है, अगला सवाल करते हैं। एक चुनाव में ए को 27 परसेंट मत मिले, बी को इतने मत मिले, 19 परसेंट ने मतदाता मतदान नहीं किया, ए द्वारा प्राप्त मतों की संख्या। देखो भाई टोटल 100 थे, 19 परसेंट को वोट नहीं मिले तो बचे कितने, इक्यासी बचे। अब वो ये कह रहा था ए को 27 परसेंट मत मिले हैं वो, लेकिन टोटल चुनाव टोटल वोट के मिले हैं। ठीक है, A received 27 percent of the votes, यानी कि उसे 27 मिले हैं, तो एक को अगर 27 मिले हैं तो दूसरे को यानी कि तीन हो गया, यानी कि चौवन मिले हैं, यानी कि ये ए के हो गए, ये बी के हो गए, यानी कि इसी चौवन का मान, चौवन का मान हमें ऐसे कर लो, सत्ताईस एकम सत्ताईस, सत्ताईस दूनी चौवन, इसका मान दिया गया था हमको one two five nine eight two, हमें इसका मान निकालना था, यानी कि दो से भाग कर देंगे डायरेक्ट, तो दो छक्के बारह, दो दूनी चार हो गया, दो ने में अठारह, दो ने में अठारह हो गया, ये गड़बड़ कहाँ हो गया भाई, अच्छा दो था तो दो ने में अठारह, दो एकम दो, आंसर। अगला सवाल, यदि अमेजॉन डिलीवरी भागीदारों को औसतन इक्कीस हजार रुपये का वेतन देने का फैसला करता है और 2022 में उसी के लिए इतने रुपए करोड़ आवंटित करता है, तो 2021 से 22 तक डिलीवरी भागीदारों की संख्या में होने वाली परसेंटेज वृद्धि ज्ञात कीजिए। अब देखो भाई टोटल रुपए उसने बांटे थे इतने इतने करोड़, करोड़ में देखो सात जीरो होते हैं तो सात जीरो होते हैं, अगर गुणा करोगे तो दो उसमें चले गए, बचे कितने पाँच जीरो, दो दो चार और एक पाँच, बटे में करेंगे इक्कीस हजार एक आदमी को दे रहे थे तो ये तीनों कैंसिल आउट हो गया। इधर करेंगे तो इक्कीस छक्का एक सौ छब्बीस हो गया, बचा कितना आठ, इक्कीस चौक चौरासी, यानी कि चौंसठ हजार लोग हो गए दो हजार बाईस में। यही तो सैलरी बांटी गई थी। पहले कितने थे, पाँच हजार लोग थे। तो भैया यहाँ पर देखो ये जीरो से जीरो चला गया, चौंसठ सौ होगा क्योंकि दो ही जीरो तो बचे थे ना, तो ये दो जीरो चले गए। इधर देखेंगे तो कितना बढ़ गया, चौदह बढ़ गया, किससे, पचास से, गुणे में सौ, तो आंसर आ गया कितना, अट्ठाईस परसेंट। अगला सवाल, एक बेईमान डीलर अपने सामान को क्रय मूल्य पर 20% हानि पर बेचता है, लेकिन एक दोषपूर्ण वजन का उपयोग करता है जिसका वजन 25% कम होता है, उसका लाभ और हानि बताना। देखो पच्चीस बीस परसेंट हानि पर, यानी कि वो कह रहा है सौ रुपए की चीज़ हम अस्सी में दे देंगे, ठीक है, लेकिन वो वजन का कम उपयोग कर रहा है, यानी कि वो सौ ग्राम के या सौ किलो के पैसे लेना चाहता है, लेकिन अपने पास से पच्चीस परसेंट कम चीज़ देना चाहता है, यानी कि पचहत्तर। तो ये कैंसिल आउट हो गया। इधर देखो कितने का फायदा ले लिया, पाँच का, किस पर, पचहत्तर पर, गुणे में सौ हो गया, तो ये पंद्रह हो गया, और इधर पाँच तीन पंद्रह, पाँच दूनी दस, यानी कि सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स परसेंट का प्रॉफिट होगा। अगला सवाल, अब ये सवाल काफ़ी आसान है। सबसे पहले देखो इधर काटा तो ये वन बन गया, यहाँ पर ये माइनस का है और ये प्लस का है। इधर आगे देखेंगे कुछ कट रहा है क्या, यहाँ पर देखेंगे ये माइनस का हो गया और ये प्लस का हो गया, ये माइनस का नौ, ये प्लस का नौ, यानी कि आंसर क्या आ गया, वन। अगला सवाल, एक पंसारी ने सात सौ रुपये में दस किलोग्राम चावल खरीदा, वह परिवहन पर कुछ राशि व्यय करता है और फिर उसे चौदह सौ रुपये में बेच देता है। यदि पंसारी द्वारा अर्जित लाभ तीस परसेंट है तो वह परिवहन पर कितनी राशि व्यय करता है। तो सिंपल है भाई, देखो सात सौ रुपये में दस के जी खरीदे थे, यानी कि सात सौ रुपये हो गया। वह परिवहन पर कुछ राशि उसने इतनी व्यय कर दी, तीस परसेंट का लाभ लिया, यानी कि एक सौ तीस बटे में सौ हो गया, और इसी का मान दे दिया था चौदह सौ। तो इधर जीरो से जीरो चला गया, इधर करेंगे तेरह एकम तेरह हो गया, बचा कितना, एक बचा है, ठीक है। तो जीरो जाएगा, तेरह सत्ते इक्यानवे हो जाएगा, और बचेगा नौ एक जीरो ये आ जाएगा, तेरह छः अठहत्तर और तेरह सत्ते इक्यानवे, सात बार कर लो चलो, ठीक है। तो x बराबर निकालेंगे तो इधर बच गया दस से यानी कि सात हो गया, सात हो गया, दस से तीन गया, दस से सात गया तीन, तो अप्रोक्सीमेट आंसर आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा था। अगला सवाल, परिवार का कुल मासिक व्यय कीजिए। अब यहाँ पर देखो सवाल में ये लिखा है एक परिवार की मासिक व्यय दिया गया, जबकि यहाँ पर मासिक व्यय के साथ बचत भी है, क्योंकि देखो अगर ऊपर देखोगे परिवार के यहाँ पर दी गई है बचत और व्यय को दर्शाया गया, यानी कि अगर हम देखें तो 60 डिग्री का मान हमें दिया गया था आठ हजार रुपये, क्योंकि यहाँ पर बचत की वो बात कर रहा है, यानी कि 360 सी का मान निकालना था, तो ये यहाँ से एक जीरो से एक जीरो चला गया, इधर छः पंजे तीस करेंगे, आठ पन्ने चालीस, यानी कि चालीस हजार आंसर आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर यही लिखना चाहिए था बचत और मासिक व्यय दोनों, क्योंकि हमें पूरा 360 डिग्री पता था। अगर हमने ये बचत हटा दी बाकी सब क्या हुए, खर्चे हो गए, तो इस तरीके से कर लिया। अगला सवाल, एक व्यक्ति ने साधारण ब्याज पर कुछ धनराशि बैंक में जमा की, 20 वर्षों के बाद धनराशि जमा की गई धनराशि से 9 गुना हो गई। यदि ब्याज दर समान रहे तो कितने वर्षों में धनराशि 13 गुना हो जाएगी? आसान है भाई, पहले देखो 9 गुना हो गई, कितना हुआ भाई 8 मिला, कितने वर्षों में 20। अब वो ये कह रहा था कि 13 गुना हो जाएगा, कितना मिलेगा ब्याज 12, तो अब 12 देख लो कै साल में मिलेगा, तो इधर हो गया बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस बटे में आठ, यानी कि तीन वर्षों में, सॉरी तीन वर्षों में कह रहा तीस वर्षों में। ठीक है, अगला सवाल, एक जल निकासी टाइल इतने सेंटीमीटर लंबा एक बेलनाकार खोल है, आंतरिक और बाह्य व्यास क्रमशः इतने इतने हैं, तो टाइल के लिए आवश्यक मिट्टी का आयतन क्या है? भाई देखो बहुत सिंपल है, कुल मिलाकर हमें खोखले बेलन का आयतन निकालना था, ये इस तरीके से बना हुआ था, ये पाइप रहा होगा इसका बस। ठीक है, अब उससे पहले आंसर तो हमारा ऐसे ही आ चुका है, क्योंकि मैंने एक चीज देखी, आपको पता है कि पाई यानी कि बाईस बटे में सात और कैपिटल आर स्क्वायर माइनस का आर स्क्वायर इंटू में हाइट हो जाएगा, आपको पता है खोखले बेलन का आयतन सात छक्का में बयालीस, यूनिट डिजिट हमें देखो क्या मिला छः मिला, खत्म हो गया। क्योंकि आपको पता है इवन के साथ अगर इवन का गुणा कर लें, चाहे इवन नंबर के साथ हम ऑड नंबर का गुणा कर लें, आपको दोनों कंडीशन में मिलना क्या है इवन नंबर। तो ये भाई साहब बाकी सब क्या कर रहे थे, आप करते रहना आप सवाल। कैपिटल आर आपके पास सात हो जाएगी, स्मॉल are हो जाएगी हमारे पास चार। अब इसमें सॉल्व कर लेना जैसे भी करना चाहो, बस यहाँ पर ये याद रखना, इसको सॉल्व करोगे तो आर माइनस का आर लिखेंगे और ये आर प्लस का आर लिखेंगे, कैलकुलेशन तो आपको करनी ही पड़ेगी। अगला सवाल करें, चलो फिर भाई सिंप्लीफिकेशन है भाई दस चार चौदह, यानी कि इधर माइनस का दो हो गया, माइनस का दो यानी कि ये हो गया चालीस, यानी कि अड़तीस, यानी कि माइनस का तीन। अगला सवाल, दो त्रिभुज दिए गए थे समरूप, सी एच एस एल में भी इसमें भर भर के सवाल आए हैं। ठीक है, क्षेत्रफल इतना और इतना है, हमें इसका मान दिया गया तो कुछ भी नहीं सोचना है इसमें, बस ये देख लेना एरिया किसका कहाँ लिखना है, बस इसके अलावा कुछ नहीं देखना। एल एम एन का अगर ऊपर लिखा तो इसकी भुजा में निकालनी है, बटे में सोलह, और इसकी भुजा दी गई थी टू पॉइंट फोर, बस खत्म हो गया।
ठीक है, और ये तो पता ही होगा ना, एरिया के साथ त्रिभुज का चाहे साइड हो, चाहे परपेंडिकुलर हो, चाहे पेरीमीटर हो, सब स्क्वायर में चलता है। तो रूट ले लेंगे पाँच बटे में चार बराबर में एक्स अपॉन में टू पॉइंट फोर, चार छंग चौबीस, छः पंजे तीस, यानी कि एक्स बराबर में तीन। अगला सवाल, ये तो आसान है भाई, एक्स बराबर में वन पुट कर दो, सेटिस्फाइड हो जाएगा, तो वन प्लस का फोर, इधर हो जाएगा वन माइनस का फोर, यानी कि चार एक पाँच, चार से एक या तीन हो गया, पाँच तीन पंद्रह, माइनस का पंद्रह आंसर। अगला सवाल, सिंप्लीफिकेशन फिर से, पाँच दूनी दस हो गया, बाईस दूनी चवालीस दूनी अट्ठासी हो गया, अट्ठासी में बारह जोड़ देंगे सौ आंसर। अगला सवाल, अब इसमें देखो रेशियो देख लो किसमें अलग लिखा, देखो इसमें सेम लिखा है, लास्ट वाले में देखो सब में अलग ही अलग लिखा है, तो लास्ट वाले पे हम काम कर लेते हैं। बी का साठ परसेंट, साठ परसेंट मतलब हो गया बीस तिया साठ हो गया, बीस पंजे सौ हो गया, तो ये तीन बटे में पाँच बराबर में सी का एक बटे में छः हो गया, यानी कि अगर बी अपॉन में सी करेंगे तो हमें चाहिए पाँच बटे में अठारह, तो पाँच अठारह कहाँ पर बन रहा है, इधर देखो दो पंजे दस हो गया और इधर अठारह हो गया आंसर। ठीक है, पूरा नहीं बनाना आपको, बनाने जाओगे टाइम क्यों खराब करना है भाई। सिंप्लीफिकेशन है, सबसे पहले डिवाइड का सॉल्व करेंगे तो ये हो गया, और ये माइनस चार ये प्लस चार कैंसिल आउट, चार चौकू सोलह हो गया, अच्छा चार की पावर चार डायरेक्ट दिया था। अगला सवाल, शैक्षणिक वर्ष 2022 और 23 के दौरान सभी शहरों में मिलाकर विज्ञान पाठ्यक्रम में विद्यार्थियों की औसत संख्या, विज्ञान मतलब ये रहा, इसमें सब कुछ तो लिखा है, करवाना क्या चाहता है, तो कितने थे, पाँच का भाग करना है, one one two double zero में पाँच का, पाँच दूनी दस हो गया, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस आंसर। अगला सवाल, सत्रह अठारह तक कर्मचारियों की भर्ती में परसेंटेज वृद्धि बतानी, सत्रह और अठारह में भाई कितनी वृद्धि हुई, यहाँ पर देखो ये अगर अगर बीच का मान लें तो ये पाँच सौ रहा होगा, और ये यहाँ पर देखेंगे ऑलमोस्ट पूरा ही हो रहा है, एक हज़ार हो गया, तो पाँच सौ और बढ़ गए, हंड्रेड परसेंट की वृद्धि। ठीक है, इसमें कुछ सोचना ही नहीं था। सभी शहरों में कुल मिलाकर विज्ञान के विद्यार्थियों और सभी शहरों में कुल मिलाकर एमबीए के विद्यार्थियों के बीच अंतर कितना है, विज्ञान ये रहा, एमबीए वाला भाई साहब ये रहा, इन दोनों का डिफरेंस बताना। जीरो दस से छः गया तो चार हो गया, और ग्यारह से नौ गया तो दो हो गया, आंसर तो आ ही चुका था, और बचा कितना था यहाँ पर दस, दस से छः गया चार। अगला सवाल, एक स्टोर में इतने रुपए अंकित मूल्य वाली एक वस्तु बट, बट्टा कृत मूल्य पर इतने में उपलब्ध है, वस्तु पर कितने परसेंट की छूट है। आसान है, ये कैंसिल आउट हो गया, पाँच से दो गया तीन हो गया, बारह से नौ गया तो तीन हो गया, तैंतीस बटे में तैंतीस की छूट मिल गई किस पर, आठ सौ पच्चीस में गुणे में हो गया। तो ये साफ साफ दिख रहा है, पच्चीस बार थोड़ा ऑप्शन का भी सारा ले लिया करो, ठीक है। अगला सवाल, अब इसको देखो भाई करते हैं, तीन दूनी छः, सात बटे में तीन हो गया, तीन ऊपर पहुंच जाएगा, यानी कि पाँच प्लस का तीन बटे में सात, सात पंजे पैंतीस, तीन अड़तीस बटे में सात हो गया। अब अगला देखो यहाँ तक हम सॉल्व कर चुके हैं, तो ये हो गया हमारे पास वन प्लस का अड़तीस, सात ऊपर पहुंच जाएगा बटे में अड़तीस, तो आठ सात पंद्रह यानी कि पैंतालीस बटे में अड़तीस हो गया। अब आगे करोगे फिर से देखो यहाँ तक कर चुके हैं, तो ये हो जाएगा हमारे पास वन प्लस का अड़तीस ऊपर हो गया, नीचे पैंतालीस। तो यहाँ पर सवाल तो आ चुका ना आंसर।
आपको आगे करना ही नहीं था। अब अगर गुणा भाग यहाँ पर कर लिया तो खत्म हो गया था खेल, डायरेक्ट आंसर आ गया। अगला सवाल, त्रिभुज डी ई एफ एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा की लंबाई बारह है। यदि बिंदु जी भुजा डी ई का मध्य बिंदु है तो भुजा एफ जी की लंबाई क्या होगी? देख लेते हैं किसकी बात कर रहा है भाई, डी ई और एफ बारह थी, जी डी ई का, डी ई का मध्य बिंदु है, ठीक है, ये जी हो गया, ये बराबर होंगी दोनों भुजाएं, बिल्कुल। कह रहा था एफ जी का मान बताना, बताओ। हाइट पूछ लेता भाई सीधे, क्यों ऐसा लिख दिया। और यहाँ पर देखो क्या गुना हो रहा था, दो छक्के बारह, यानी कि छः रूट तीन। हमेशा ध्यान रखो, अगर दो भुजा होगी तो हाइट हमारी तीन रूट थ्री होगी, अगर यहाँ पर बोल दिया बारह तो क्या गुना हो गया, छः गुना, तो हमारी भुजा हो जाएगी छः रूट तीन। एरिया में थोड़ा ध्यान रखना, देखो रूट थ्री होता जब दो भुजा होगी तो एरिया रूट थ्री, भुजा छः हो जाती तो क्या गुना हो रही तीन, इसका स्क्वायर करो रूट थ्री को चिपका दो। अगर बारह बोल देता तो क्या गुना हो रहा, छः गुना, छः का स्क्वायर करो छत्तीस और रूट थ्री चिपका दो, तो ये जल्दी आंसर आ जाता है, बाकी तो फार्मूले भी होते हैं। अगला सवाल, समबाहु त्रिभुज में कुछ भी फर्क नहीं पड़ता है, चाहे हाइट हो कुछ भी हो, सब एक ही जगह होता है, इसलिए डायरेक्ट आंसर आया। अगला सवाल, ए और बी के अंकों का अनुपात इतना है, बी और सी के अंकों का अनुपात इतना है, सी और ए के अंकों के बीच अंतर इतना है, तो बी के कितने अंक प्राप्त हुए हैं? तो सबसे पहले तो देखो दोनों जगह बी के मान तो सेम लिखे हैं, यानी कि रेशियो में कुछ करना ही नहीं है। ए बी सी यानी कि तीन चार पाँच, इनका अंतर एक, पाँच से तीन गया दो, दो बराबर में तीस हो गया, चार बराबर निकालना था यानी कि साठ आंसर। अगला सवाल, मीतू एक काम को बारह घंटे में पूरा कर सकती है, इसी काम को टी टू और सी टू एक साथ मिलकर दो घंटे में कर सकते हैं, तथा मीतू और सी टू एक साथ मिलकर तीन घंटे में, तो टी टू अकेले इस कार्य को कितने में कर सकता है? पहले तो एलसीएम ले लिया हमने बारह, ये हो गया मीतू, दूसरे में हो गया टी टू और सी टू, तीसरे में हो गया मीतू और सी टू, ठीक है। चलो सी टू में सी बनाना चाहिए, चलो कोई नहीं, क्या फ़र्क पड़ता है इससे। ये एक इफिशियंसी हो गई, इसकी छः हो गई, इसकी चार हो गई। हमें किसका निकालना, हमें टी टू का निकालना, टी टू का निकालना तो हमें भाई साहब टी टू का निकालना तो हमें सी टू का पता होना चाहिए, यानी कि इसकी इफिशियंसी एक है तो इसकी तीन हो गई, तो इसकी अगर इफिशियंसी तीन हो गई तो इसकी इफिशियंसी तीन हो जाएगी, क्योंकि टोटल हमें छः बनानी, तो भाग कर दो तीन से, चार आंसर। अगला सवाल, मिश्र धातु ए और बी में लेड और टिन का अनुपात इतना है और इतना है। एक नई मिश्र धातु बनाने के लिए 80 किलोग्राम मिश्र धातु ए और 100 किलोग्राम मिश्र धातु बी को एक साथ मिलाया जाता है, तो नई मिश्र धातु में टिन की मात्रा क्या होगी? हमें केवल टिन ही तो निकालनी है, खत्म हो गया सवाल। भाई देखो 80 किलोग्राम ए को मिलाया गया, यानी कि हम देखेंगे तो टोटल तो आठ था, आठ बराबर में हमें अस्सी दे दिया था। इसमें अगर देखेंगे तो हमें टिन की मात्रा, टिन सेकंड नंबर पे है तो तीन का गुणा कर दिया भाई, पाँच अनुपात में तीन, ये हो गया हमारे पास लेड हो गया, यानी कि पीवी लिखते हैं, और ये हो गया हमारे पास टिन। तो टोटल आठ था, आठ का मान अस्सी हो गया, तीन बराबर निकाल लिया, प्लस में करना है। अब बी में आ जाते हैं, टोटल क्वांटिटी चार थी, चार का मान हमें सौ दे दिया था, टेन दूसरे नंबर पे लिखा यानी कि एक बराबर, तो ये पच्चीस हो गया और इधर तीस हो गया, तीस प्लस का पच्चीस करेंगे पचपन आंसर आ गया, डायरेक्ट कुछ सोचना भी नहीं था। चलिए फिर ये भी शिफ्ट हमारी समाप्त हो गई, यानी कि सत्ताईस की Shift-3. ठीक है, आशा है अच्छे लग रहे होंगे क्वेश्चन, आपको सोल्यूशन भी पसंद आ रहा होगा। बाकी सिंप्लीफिकेशन के बीच बीच में क्वेश्चन आ जाते हैं तो थोड़ा अच्छा लगता है ना। हाँ, अगर वीडियो कंप्लीट करोगे तो डन तो आपको लिखना ही है, बाकी कोई सजेशन हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।